अस्सलाम students, this is Mahjabeen lecturer botany. आज का हमारा फ़र्स्ट ईयर का जो लेक्चर है वो life cycle of bacteriophage पर है। पिछले लेक्चर में हमने वायरसेस के बारे में पढ़ा था कि वायरसेस जो है वो ऐसे कुछ एजेंट्स हैं जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर अटैक करते हैं और उनके अंदर डिजीज़ेस भी कॉज कर सकते हैं, उनके ऊपर रहते हैं। तो आज हम जिस वायरस के बारे में पढ़ रहे हैं उसको हम bacteriophage कहते हैं। Bacteriophage is basically viral, ऐसे वायरस होते हैं जो बैक्टीरिया ईटर्स हैं, यानी वो बैक्टीरिया पे अटैक करते हैं और उनको उनके अंदर जाके अपने आप को रेप्लिकेट करवाते हैं, अपनी तादाद को बढ़ाते हैं और बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो इसलिए हम इनको बैक्टीरियोफेजेस कहते हैं, यानी बैक्टीरिया ईटर। तो इनकी अगर हम डिस्कवरी देखें तो वो कहते हैं कि earlier researchers on bacteriophage were namely on limited number of phages that infect Escherichia coli. तो आमतौर पे एशेरिचिया कोलाई एक बैक्टीरिया है जिसके ऊपर बैक्टीरियोफेजेस अटैक करते हैं और उनको हम टी फेजेस के नाम से जो है ना वो याद करते होते हैं कि जी टी फेजेस हैं। तो टी फेजेस के अंदर हमारे पास डिफरेंट फेजेस हैं और उसमें से टी टू और टी फोर फेज ऐसी है जो आमतौर पे जिसको हम स्टडी कर रहे होते हैं। अगर आप टी फोर का स्ट्रक्चर देखो तो आपको ये डायग्राम के अंदर दिखाया हुआ है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के थ्रू जो है वो इसका स्ट्रक्चर देखा गया और इसकी शक्ल बिल्कुल टैडपोल की तरह होती है। टैडपोल जो है वो एनिमल्स की एक स्टेज, एम्फीबियंस के अंदर लार्वा के बाद जो स्टेज आती है जिसको हम टैडपोल कहते हैं। तो इनकी शक्ल टैडपोल से मिलती जुलती है। इसमें आप देखते हैं कि इसकी जो बेसिक हैं वो दो चीज़ें हैं, एक हेड है और दूसरी है टेल। तो हेड जो है वो इलोंगेटेड पैरा पैरामिडल शेप का है। पैरामिडल शेप ऐसी शेप होती है जो दो ट्रायंगल से मिलकर बनी हुई हो, या हेड जो है वो हेक्सागोनल भी हो सकता है। It may be prism shaped to to which straight tail is attach. तो मतलब इस तरह से है कि किसी भी शेप के अंदर हेड होगा और उसके साथ एक टेल जो है वो अटैच हुई हुई होगी। हेड के अंदर हम देखते होते हैं कि यहाँ पर आपको जो है वो डीएनए मिलता है। डीएनए मॉलिक्यूल जो है वो हेड के अंदर मौजूद है। Structure of the phage tail is more complex than head. Head की निस्बत टेल का जो स्ट्रक्चर है वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। A layer of distant protein forms the inner tube or core which is enclosed in the sheet made up of another type of protein. तो इसमें हम देखते होते हैं कि मतलब हमारे पास जो एक bacteriophage है उसके अंदर हम ये देखते हैं कि स्पेशल टाइप की जो है ना प्रोटीन की लेयर्स मौजूद हैं और जो कि शीट के अंदर जो है वो इनक्लोज्ड है। यानी अगर आप टेल वाली रीजन देखो, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस जगह पर आपको शीट दिखाई हुई है। तो टेल वाली जो रीजन है वो स्पेशल टाइप की प्रोटीन से मिलकर बनी हुई है और उसको जो है शी एक शीट ने क्लोज किया हुआ है। अब शीट खुद जो है वो वो भी प्रोटीन से मिलकर बनी हुई है, लेकिन that protein is different from the protein of the tail. इसके अलावा हम ये देखते होते हैं कि यहाँ पर जो है वो हमें एक कॉलर मिलती है, इस जगह पे एक कॉलर मौजूद है और एंड वाली साइड के ऊपर एंड प्लेट मौजूद है।
और साथ ही आपके पास सिक्स जो है वो टेल फाइबर्स लगे हुए हैं। तो याद रखना है आपने सिक्स फाइबर्स ही लगाने हैं, थ्री फाइबर्स इस साइड पर, थ्री फाइबर्स इस साइड के ऊपर। तो ये हमारे पास टेल का स्ट्रक्चर है, यानी टेल के अंदर आपको कॉलर मिलता है, आपको शीट मिलती है, बेस प्लेट मिलती है और टेल फाइबर्स जो हैं वो मिलते हैं। अगर आप इसका फेज का वॉल्यूम देखें तो फेज का जो वॉल्यूम है होस्ट की निस्बत वन बाय वन थाउजेंड होता है, यानी एक हज़ार गुना जो है वो फेज की निस्बत छोटा होता है। अब ये अटैक कैसे करता है, बैक्टीरिया के ऊपर अटैक किस तरह से कर रहा है? तो इसका काम ये है कि bacteriophage जो है वो सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरिया सेल के अंदर जाके रेप्लिकेट कर सकता है। तो उसके लिए वो सबसे पहले जो है बैक्टीरिया के ऊपर लैंड करेगा। लैंड करने के बाद वो अपने आप को अटैच करेगा। अटैचमेंट के लिए वो एड्जॉर्प्शन के प्रोसेस से गुजरता है। यानी एब्जॉर्प्शन करने का क्या मतलब है कि वो उस होस्ट के ऊपर अपने जो बेस प्लेट है उसको चिपकाएगा और उसकी स्पेसिफिक रीजन्स हैं जिनको हम रिसेप्टर साइट्स कहते हैं, वहाँ पर उसको चिपका लेता है। During the attachment weak chemical union between virion and receptor site take place. तो इस दौरान में कुछ जो है वो एक केमिकल यूनियन आता है, यानी उसमें होता ये है कि कुछ केमिकल सब्सटेंसेस जो हैं वो सेल वॉल की उस रीजन को डिज़ोल्व कर देते हैं ताकि जो bacteriophage अपना डीएनए है वो आसानी के साथ उसमें पेनिट्रेट कर सके। The tail sheet contract and tail को, अच्छा उसके बाद क्या कहते हैं, in the next step penetration, उसके बाद पेनिट्रेशन होती है, यानी टेल जो है वो अपने अंदर से कुछ एंजाइम सिक्रीट करती है जिनको हम लाइजोजाइम्स कहते हैं। लाइजोजाइम जो है वो सेल वॉल को थोड़ा सा डिज़ोल्व कर लेते हैं और वहाँ से फिर जो है शीट कॉन्ट्रैक्ट करके शीट और टेल को जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करती है और अपने डीएनए को जो है वो उसके अंदर पेनिट्रेट कर दिया जाता है। The virus inject DNA into the cell just as the syringe is used to inject the vaccine. The protein coat which form the phage head and tail structure of virus remain outside of the cell. अब डीएनए इसके अंदर चला जाता है, लेकिन जो इसका प्रोटीन वाली रीजन है ये वाला सारा का सारा वो सेल से बाहर रहता है, यानी अंदर जो है वो जो चीज़ जा रही है that is DNA. Immediately after entering the host cell, the viral nucleic acid takes the control of the host biosynthetic machinery and induces the host cell to synthesize necessary viral components, DNA and protein, and start multiplying. फिर क्या करेगा, अंदर जाने के फ़ौरन बाद जाकर वो होस्ट की बायोसिंथेटिक मशीनरी के ऊपर कंट्रोल संभाल लेता है। यानी जैसे ही वो उसके अंदर गया, अंदर जाने के बाद यहाँ पर इसका जो डीएनए है उसके ऊपर अपना कंट्रोल संभाल लेगा और अपनी मर्ज़ी के प्रोटीन, अपनी मर्ज़ी के डीएनए मॉलिक्यूल्स बनाएगा और वो फिर असेंबल करके नए वायरसेस बना देते हैं और वो फिर फ़ौरन से उसको रप्चर करके बाहर निकल आता है। तो ये इस तरह से जो है वो अटैक कर और अपनी रेप्लिकेशन करा रहा है। तो जब वो मल्टीप्लाई कर जाता है तो वो आपको बताते हैं कि तकरीबन 25 मिनट के अंदर 200 जो है नए bacteriophages बन सकते हैं। उसके बाद ज़ाहिर है एक बैक्टीरियल सेल के अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो 200 से ज़्यादा वायरस को अपने अंदर जो है वो रख सके, तो वो फ़ौरन से जो बैक्टीरियल सेल है वो बर्स्ट कर जाता है और उसमें से वायरसेस निकल आते हैं। इसको हम कहते हैं लाइसिस हो गई। तो इस तरह से जो पूरा का पूरा साइकिल है that is known as lytic cycle, और वो फेज जो लाइसिस कॉज कर रही है उसको हम कहते हैं लाइटिक फेज या विरुलेंट फेज।
बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि बैक्टीरिया जो है वो लाइसिस नहीं करता, तो उस दौरान में वो एक और उससे गुजरता है, साइकिल से गुजरता है, जिसको हम लाइजोजेनी का नाम देते हैं। तो उसमें आपको ये बताते हैं कि all infectious of bacterial cell by phage do not result in lysis, नहीं बाज़ औक़ात लाइसिस नहीं होती है। ये वाला जो साइकिल है ये लाइसिस वाला साइकिल है, तो बाज़ औक़ात लाइसिस नहीं होती है। bacteriophage का जो डीएनए है वो बैक्टीरिया के अंदर इनकॉर्पोरेट कर जाता है, वहीं पर रहता है और उसको हम कहते होते हैं ये प्रोफेज बन गई, यानी वहाँ पर रह रहा है, लाइसिस नहीं करवा रहा, वो प्रोफेज के तौर पर बन जाता है, रेप्लिकेट करता है। जब नया बैक्टीरिया बनेगा तो उसके अंदर भी वो चला जाएगा, यानी मुसलसल मुसलसल जो है वो साथ साथ ट्रांसफ़र हो रहा होता है। लाइसोजेनी, इस साइकिल को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं lysogeny. In this condition the bacterium continue to live and reproduce normally. Viral DNA being the part of the bacterial chromosome pass to other daughter cell in successive generation. यानी वायरस का डीएनए क्योंकि अब इस डीएनए का हिस्सा बन चुका है तो अगली नस्ल में वो ट्रांसफ़र हो जाता है। Sometime however the viral DNA get detach from the host chromosome and lytic cycle start. तो बाज़ औक़ात क्या होता है, बाज़ औक़ात वो जो इसके अंदर इनकॉर्पोरेट हुआ हुआ था, यानी जैसे ही नया डॉटर सेल बना उसके अंदर ये इनकॉर्पोरेट था और ये फ़ौरन से अपने आप को फिर लाइसोजेनी से लाइसिस की तरफ लेके चला जाता है। तो जब ये प्रोसेस स्टार्ट होता है तो उसको हम कहते हैं induction. Lysogenic bacteria resistance to infection by the same or related phage. तो अगर कोई बैक्टीरिया जो है वो लाइजोजेनिक साइकिल से गुजर रहा है, यानी उसके अंदर वायरस मौजूद है, तो अगर अब कोई वायरस उसके ऊपर अटैक करेगा और उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करेगा तो वो नहीं कर सकता, यानी जब वो लाइजोजेनिक कंडीशन के अंदर है तो उसको कुछ नहीं बिगड़ता। तो ऐसी फेज जो लाइजोजेनिक कॉज करती है उसको हम टेम्परेट फेज या फिर लाइजोजेनिक फेज का नाम देते होते हैं। तो ये था हमारे पास life cycle of bacteriophage. अगला टॉपिक है कुछ वायरल डिजीज़ के बारे में हम देखेंगे, जिसमें हम small pox, herpes simplex, influenza, mumps and measles, polio वगैरह के बारे में देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं स्मॉल पॉक्स। तो स्मॉल पॉक्स जो है वो जिस वायरस से कॉज होता है that is pox virus, और ये डीएनए इन्वेलप वायरस है। It is an ancient disease that is known to have occurred an epidemic in the China as early as the 20th century BC. Until the earlier 20th century, smallpox was a common disease throughout the world. तो ये चाइना से स्टार्ट हुई थी और एपिडेमिक डिजीज़ थी, यानी ये वबा की तरह तेज़ी के साथ फैली थी, शुरू के ट्वेंटी सेंचुरी से हुई थी। तो ये जो है मतलब फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया में फैलना शुरू हो गई। तो स्मॉल पॉक्स में होता क्या है, फ्लूइड फिल्ड वेसिकल बॉडी के ऊपर बनती है which become pustules later on, बाद में वो पस सेल्स में तब्दील हो जाते हैं एंड फॉर्म पिटेड स्कार्स, और जब वो ख़त्म होते हैं तो वो पीछे से स्कार छोड़ जाते हैं जिनको हम पॉक्स कहते हैं।
By 1950s, immunization and other control measures had largely decreased the danger, but it is still present in the third world countries where many people are affected. तो वैसे हमने इम्यूनाइजेशन वैक्सीनेशन से इस बीमारी पर कंट्रोल कर लिया, लेकिन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में स्टिल जो है ये बीमारी फैलती है। In 1980 it was declared by World Health Organization that smallpox has been eradicated from the world. तो 1980 में खैर ये डिक्लेयर तो किया गया था कि पूरी दुनिया से स्मॉल पॉक्स ख़त्म कर दी गई है, लेकिन खैर ऐसा नहीं है, ये बीमारी अभी भी पाई जाती है। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में खैर ये हमें सबसे ज़्यादा मिलती है, या वो एरिया जहाँ पर हाइजेनिक कंडीशन जो है वो अच्छी नहीं है। नेक्स्ट डिजीज़ आ जाती है herpes simplex. Herpes virus, which is DNA virus, is responsible for this disease. It is naturally occurring disease of mankind. In this, vascular lesions in the epithelial layers of ectodermal tissues are formed. तो इसमें होता ही है कि जो स्किन की अपर लेयर होती है उसके ऊपर जो है कुछ जो है वो लीजन्स बन जाती हैं। तो ये आमतौर पे माउथ में होती है, लिप्स में और स्किन की डिफरेंट रीजन्स के ऊपर हो जाती है। Influenza, influenza virus enveloped RNA virus. Influenza is widespread disease in man and occur in the epidemic form, form यानी ये भी वबा की तरह फैलती है। Mumps and measles, mumps and measles viruses belong to group paramyxovirus. They are large enveloped RNA virus. Mumps is highly contagious, widespread but seldom fatal. तो ये फैलती तेज़ी के साथ है लेकिन फैटल नहीं है इतनी ज़्यादा, लेकिन कभी कभार जो है डेथ कॉजिंग हो सकती है। About 60% of adults are immune to it. Measles is one of the commonest disease of the childhood and adult human population is equally susceptible the world over. तो आमतौर पे मतलब ये कोई ये नहीं है कि सिर्फ बच्चों को बीमारी होगी, ये बड़ों को भी हो सकती है, बच्चों को भी, इनकी चांसेस बराबर हैं। This disease develop immunity in this victim. हाँ ये है कि जब एक दफ़ा एक बंदे को बीमारी हो जाए तो फिर उस ब, उस बंदे के अंदर इसके ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस आ जाती है। Next is polio. Poliomyelitis caused by the polio virus is found all over the world. It occurs mostly in the childhood. The age at which primary infection occurs varies with social economic factor. तो आमतौर पे इसकी जो वजह है ये सोशल और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की वजह से होती है। आमतौर पे देखा गया है कि जो गरीब लोग हैं या गरीब इलाके हैं वहाँ पर ये बीमारी ज़्यादा होती है, क्योंकि ना इस बीमारी की जो असल वजह है वो है हाइजेनिक कंडीशन का ना होना और डाइट का अच्छा ना होना। तो आमतौर पे जो ऐसे एरियाज़ हैं, बस्तियाँ वगैरह हैं, वहाँ पर ये डिज़ीज़ आपको ज़्यादा मिलती है। The polio virus are the smallest known virus and contain RNA in spherical capsid. Some common human viral diseases are shown in the figure 5.7. इन्हीं आपके पास यहाँ पर दिखाई गई हैं सारी। Small pox, herpes simplex, measles, mumps और ये सब आपको दिखाया हुआ है। तो ये थी कुछ कॉमन डिजीज़। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम इंशाल्लाह एड्स और हेपेटाइटिस को पढ़ेंगे और ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ तक अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बेस्ट ऑफ लक, अल्लाह हाफिज़।